कोई किसी को अपशब्द नहीं कहता और कोई किसी को कुछ नहीं कहता ये तो अपने विवेक की बात है संकर भगवान अगर आपके दिल में बेठे हैं हिर्दाय में बेठे हैं तो ये किसी ने बेखुब बना कर नहीं बिठाया ये आपके भीतर की रुची भगवान शंकर के प्रति जागरित हुई तब आप शिव के हो पाएं तब आप शंकर के हो पाएं शिव ऐसे ही नहीं मिल जाता है अब इंदी दिने भी तो प्रयास करा होगा कि एक लोटा पानी चड़ा कर तो देखू शिव सुनेगा मेरी और यह विश्वास रखतर उन्हों जल चड़ाया और पानी पिया तो कैंसर जैसे बिमारी से भी मुक्त हुई है कैंसर जैसे बिमारी को भी पीछे पाचाड़ जी यही भी विश्वास भीतर की दड़ता भीतर का भरोसा यह कहां से लग और मेरी माताओं से मेरी बहनों से मेरे भाईयों से और मेरे जितने बंधुयां बेटे हैं बेटा बेटियां साब से निवेदन करूंगा आप प्रती कोई दिन बिना शर्म के बिना संकोच के एक लोटा जल चड़ाने शिव मंदिर जरूर जाओ वो तुमारा अंतिम समय तक हात नहीं छोड़ेगा उच्छाल देथा रहेगा नीचे नहीं गिरने देगा एक ठेला चलाने वाले से भी कहूंगा इभीक मंगने वाले से भी कहू कि भीक मंगने के लिए भगवान किसी को नहीं बुलाया अपने भूमी पर कब तक भीक्षा मंगोगे नहीं परमातमा की शर्ण में जाईए और एक निवेदन करूंगा सबसे करजा किसी से मत लो क्योंकि जिन्दगी भर करजा का नाम है कर कर के जा और उसी का नाम है करजा जिन्दगी भर चुका चुका के मर जाते हो बच्चों को चुकाना पड़ता है एक बार अगर करजा लेने की जरुवत पड़े तो मेरे महादेव के चर्णों में जाकर साथ दिन लगातार घी का दिया लगा कर बेलपत्र समर्पित करकर जल चड़ाना रोज एक बेलपत्री उठा कर घर में लेकर आना और उससे कहना कि तू किरपा करना कि मुझे कहीं करजा लेने की जदुवत नी पड़े और मेरा काम निकल जाए पूरा तू समर्पत्र आया है एक पत्र में एक भाई दुकान के लिए करजा ले रहा है देखी उस पत्र में कितने सुन्दर बार्ग उसने कही में लता लोहार पती विनोद लोहार कहीं बेठे हों लता जी और विनोद जी लोहार में लता लोहार पती विनोद लोहार दस इसनेह नगर संजीत रोड मनसोर से हूँ मैं कहीं बेठी हों तो हाथ हिलाईए दा कहीं बेठी हैं तो हाथ हिलाईए दा जहां भी बेठी हों लता लोहार पती विनोद लोहार गुर्देयों मेरे पती की 15 वर्चों से अनुकंपा नियुक्ति थी अनुकंपा नियुक्ति की कोसिस करते रहे थे लेकिन कोई सफलता नहीं मिली 2019 में भी बहुत प्रयास करा लेटर आया लेकिन कोरोना महामारी के कारण कोई जबाब नहीं आया तीन वर्ष निकल गए फिर मैंने आपके द्वारा बताए गए पश्पति व्रत को किया तता रतलाम की कथा श्रवन की कथा के पंडाल में आपने कहा था बेट कर कथा सुनने का जो लाब है उसका फल मिलता जरूर है मैंने कथा श्रवन करने रतलाम गई वहां कथा सुनकर आई मेरे पती द्वारा फिर एक बार मन में आया कि अब नोकरी नहीं लग रही तो दुकान लगाने का प्रयास करा जाए दुकान लगाने के लिए कहा पर पती ने कहा मैं कल दुकान की एगरिमेंट करवाने जा रहा हूं पर दुकान की पगड़ी ज़्यादा है धाई लाक रुपे की पगड़ी देना पड़ेगी इतना पैसा कहा से आएगा दुकान लगाने का मन में भावाया मैंने पशुपती वरत प्रारम कर दिये और बाबा से कहा बाबा करजा ना करना पड़े इसी कृपा करना और पती से कहा तुम रुको मेरे पांच वरत पून हों दो मुझे विश्वास है कि मेरा बाबा करजा नहीं करने देगा उसके बाद आप दुकान खुल लेना एग्रिमेंट करा लेना सारी बात करकर एग्रिमेंट वाले से बात कर ली दुकान की चर्चा हो गई और बाबा की कृपा देखी गुरुदेव केवल पशुपती वरत करे आठ दिन ही पूरे हुए प्रातना करती रही और बाबा की कृपा से पती के पास विभाग द्वारा पत्र आया कि आपकी डियूटी विभाग में डॉक्यमेंट विभाग में जमा कर दिये गए हैं तथा मेरे पती के सारे डॉक्यमेंट जबा हो गए और मात्र तीन महिने के अंदर पंदरा वर्ष से जिस नोकरी के पीछे लगे थे बाबा ने वो नोकरी सरकारी मेरे पती को दे दी और करजा नहीं करने दिया यह शिव है यह शंकर है जहां पर बेटें हो लता लोहार श्रीमाती और पती विनोर लोहार दस इसने नगर संजीत रोट मंसोर मद्य परदेश से यह शिव तत्व है यह शंकर योगड़ी अब उससे कहो तो फिर कहूंगा एक निवेदन सियोर वाले महराज पर एक रती का भरोसा मत करना पर भरोसा करना तो मेरे देवादी देव महादेव उपर करना वो साथ देगा सियोर वाला तो यहीं रह जाएगा उपर तक तो मेरा महादेव ही जाएगा कौन किसके साथ गया है आपको दुखाया तो क्या कोई आकर खड़ा हो जाएगा किस सियोर वाला महराज आकर खड़ा हो जाएगा सिध्योरवाला महराज आकर खड़ा नहीं होगा जब दरोपति का छीर खीचा रहा था तो सारे गुरू भी बेठे हुए थे पर दरोपति के छीर को नहीं बचा पाए गुरुओं ने कहा कि द्रोपति क्या चाती है द्रोपति काती है मैंने आप से गुरू मंत्र लिया आप मेरे गुरु हो आरे मेरा चीर खीच रहा है गुरुदेव तुम तो बोलो गुरु जी कहते हैं द्रोपती यहां सभा में जितने बेठे कोई साथ नहीं देगा तेरा गुरु में ने अधीश ने आकर चीर बचाया गुरू साथ ना देगा पर गुरू का बचन साथ दे जाएगा आप भी याद रखना हम भले तुम्हारे सामने खड़े हो ना हो पर एक बात याद रखना कि श्री शिवाए नमस्त भ्यम और एक लोटा जल तुम्हारा साथ आखरी तक दे कर जा आएगा वर तुम्हें चोड़े गाना है जाएगा जाएगा नहीं है चाएगा नहीं है